के गीत गाते हैं, वो आकर के सोए रहेंगे कि जाग।
तो नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं सभी मेरे दोस्त ठीक होंगे। तो मैं आपका दोस्त विशाल, स्वागत है हमारे चैनल में। और आज के इस विडियो में आप लोग को बताने वाले हैं कि खेसारी लाल यादव पूरे भारतवर्ष में चर्चा के विषय अभी फिलहाल में बने हुए हैं। तो क्या ऐसा खेसारी लाल यादव ने इतिहास रच दिया कि पूरे भारतवर्ष में इनका चर्चा चल रहा है? जानने के लिए विडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि इस विडियो में हम आप लोग को सबूत के साथ इस चीज़ को दिखाने वाले हैं। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फेसबुक पेज पे इस विडियो को देख रहे हैं तो पेज को फॉलो जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं आज की जानकारी की ओर। तो आप लोग को बता दें कि कल आप लोग सभी को पता होगा कि खेसारी लाल यादव नेपाल में स्टेज शो करने गए थे। तो खेसारी लाल नेपाल में स्टेज शो करने गए, ये कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि अन्य भी भोजपुरी के स्टार नेपाल में प्रोग्राम करने गए हैं। लेकिन खेसारी लाल यादव ऐसा क्या कर दिए कि पूरे भारतवर्ष में इनका चर्चा चल रहा है। तो आप लोग को बता दें कि खेसारी लाल यादव के प्रोग्राम में कल का भीड़ देख के जो सोशल मीडिया पर बहुत बड़े बड़े लोगों के होश उड़ी हुई है कि अरे भाई ये खेसारी लाल यादव ऐसा क्या चीज़ है कि जो नेपाल में इसको देखने के लिए इतना भीड़ उमड़ा था। यहाँ स्क्रीन पर विडियो में आप लोग देख सकते हैं कि खेसारी लाल यादव को देखने के लिए कितनी भीड़ उमड़ी थी कल नेपाल में, क्योंकि एक बार और पहले भी खेसारी लाल गए थे लेकिन कुछ हादसा होने के कारण प्रोग्राम नहीं हुआ था। लेकिन इस बार काफ़ी ज़बरदस्त प्रोग्राम हुआ है नेपाल में और इतना भीड़ उमड़ा है कि उतना कोई बॉलीवुड के कलाकार को भी देखने के लिए नहीं लोग जुटते हैं जितना खेसारी लाल यादव को देखने के लिए एकत्रित हुए हैं लोग, और वो भी अदर कंट्री में। अपना देश नहीं है, वो भारत नहीं है, दूसरा देश है नेपाल, फिर भी वहां पर खेसारी लाल यादव की इतने चहेता हैं। के का और स्टार गए हैं लेकिन इतना भीड़ कभी भी नहीं जुटा पाए हैं। नेपाल का तो बात छोड़िए, अगर बिहार में प्रोग्राम हो तब पर भी उतना लोग को एकत्रित नहीं कर पाएंगे और भोजपुरी के कई स्टार जो हैं वो एकत्रित नहीं कर पाएंगे। लेकिन खेसारी लाल यादव एक ऐसा नाम है, एक ऐसा ब्रांड है, नेपाल में भी अपना जलवा कल दिखा के आ गए हैं। और इसी के कारण पूरे भारतवर्ष में ये चर्चा चल रहा है कि अरे भाई ये खेसारी लाल यादव क्या चीज़ है जो इतना बवंडर मचा दिया है पूरे नेपाल में। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि देश तो छोड़ विदेश में भी ट्रेंडिंग स्टार का जलवा जारी है, क्योंकि भोजपुरी के ट्रेंडिंग स्टार सिर्फ खेसारी है। उम्मीद करता हूं जानकारी आप लोग को पसंद आया होगा। तो बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि लाइक कर दीजिएगा और अपना राय आप क्या सोचते हैं खेसारी लाल यादव के बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नए विडियो के साथ, फिर एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप ऐसे ही अपना सपोर्ट प्यार दुलार बनाए रखें अपने दोस्त के चैनल Bhojpuriya jahan के साथ।